हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ आलू पालक और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आलू पालक के लिए मैंने सबसे पहले पालक ले लिया है और पालक को अच्छे से देखिए काट कर धो लिया है। और पालक को अच्छे से धोने के बाद सबसे पहले मैं कढ़ाई में डाल दूँगी पालक। यहाँ पर मैंने सारा पालक कढ़ाई में डाल दिया, उसके बाद डाल दिया मैंने इसमें थोड़ा सा नमक। नमक स्वाद अनुसार डालना है। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करना है और इसे कुछ टाइम तक पका लेना है। आप चाहें तो ढककर भी पका सकते हैं, चाहें तो खुला भी। मैं यहाँ पर खुला करके ही पका रही हूँ क्योंकि पालक ज़्यादा टाइम नहीं लगाता है पकने में और इससे बहुत सारा पानी भी निकलेगा। तो अगर ढककर पकाएँगे तो ज़्यादा पानी निकलेगा, तो इसीलिए ऐसे ही खुला इसी को मैंने पका लिया है। अब ये इतना काफ़ी हद तक पक गया तो उसके बाद डाल दी मैंने इसमें आलू। जैसे ही हम इसमें आलू डाल देंगे तो जिसमें एक्स्ट्रा पानी निकला है वो हमारा आलू सोख लेगा। अब आलू पालक को अच्छे से इस तरीके से पकने देंगे। बीच बीच में आलू चेक कर लेंगे कि आलू हमारे पक गए हैं या नहीं। तो यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल ड्राई हो गया है हमारा आलू पालक और आलू भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और इसे फ्राई करने की तैयारी कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने ले लिया एक प्याज और पाँच से छः ले लिए मैंने लहसुन की कलियाँ। अब लहसुन की कलियों का मैं बना लूँगी पेस्ट। तो ये देखिए यहाँ दरदरा पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। अब मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है, इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल को अच्छे से पकने के बाद सबसे पहले डाल दूँगी इसमें जीरा। अब तेल अच्छे से पक गया है तो इसमें डाल देती हूँ सबसे पहले जीरा और जीरे को चटकने के बाद डाल दूँगी इसमें लहसुन का पेस्ट। जीरा चटक गया है तो यहाँ पर लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब एक मिनट तक चलाने के बाद इसमें डाल देंगे प्याज। देखिए लहसुन को पकने में टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले मैंने लहसुन डाल दिया है क्योंकि प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है।
तो ये देखिए प्याज हमारी हल्की सी ब्राउन हो गई है। तो अब इसके बाद डाल देंगे इसमें मसाले। सबसे पहले मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है, नमक क्योंकि हम ऑलरेडी डाल चुके हैं। यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया है, थोड़ी सी डाल दी है हींग। अगर आप लाल मिर्च खाते हैं तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और जैसे ही हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे तो उसके बाद डाल देंगे इसमें हम अपना आलू पालक। ये देखिए मैंने आलू पालक यहाँ पर डाल दिया है। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे ज़्यादा टाइम पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी हमारा आलू पालक पक चुके हैं। तो इस तरीके से आलू पालक आप भी ट्राई कीजिए एक बार। अब ये देखिए ये तैयार है हमारे आलू पालक। यहाँ पर मैंने सर्विंग बाउल में निकाल लिए हैं। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए एक बार और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।